कुम्ब रासी के लोग किस प्रकार के होते हैं आज के वीडियो में बात करेंगे कुम्ब रासी के लिए लक्की कलर कौन सा है कुम्ब रासी के लिए शुब वार कौन सा है मैं डॉक्टर हिरेंद्र आपका स्वागत करता हूं हमारे यूटूब चैनल में अगर आप फर्स्ट कर लेजिए वीडियो को लाइक कर देजिए वीडियो के कॉमेंट्स में अगर कोई आपको जवाब मिलता है तो यह स्कैम हो सकता है स्क्रीन के उपर जो नंबर दिख रहा है उसके अलावा और कोई दूसरा हमारा नंबर नहीं है आपको आपकी पर्सनल कुणली का वेश्टले कुम्ब्रासी की जो जातक कुम्ब्रासी में आते हैं वो नॉर्मली कठोर सो भाव के होते हैं निष्ठावान होते हैं नियायप्रिय होते हैं ज्यादा तर ऐसा देखा गया है कि कुम्ब्रासी के जातक हाइट में थोड़े लंबे उनका रंग जो होता है वो थोड़ा सामल में मतलब की 25 से 30 साल की उम्र तक वो दूबले पतले रहते हैं उसके बाद 30 से लेके 50 साल की उम्र तक उनका कद काटी ठीक ठाक हो जाता है कुम्रासी के स्वामी शनी महाराज है नियाई प्रिय होते हैं कुम्रासी के जातक का कुम्रासी की बात करें तो इन लोगों के लिए कि पेट्रॉल और अगर कुंडली में शनी की सिती और शुक्र की सिती अच्छी है तो सफेद कलर इनके लिए काफी शुब होता है कि दिन की बात करें तो इनके लिए शनीवार और शुक्रवार काफी शुब दिन होते हैं नॉर्मली कुमरासी के जातक शनी प्रदान है तो रात को इनको घुमना ज़्यादा अच्छा लगता है लेकिन अगर राहु कुंडली में खराब है तो रात का घुमना इनके लिए तकलिफ पैदा कर सकता है कुम्रासी के जातक शादी करने की बात करें तो इनकी शादी नॉर्मली 30 साल के उम्र के बाद होती है मालिक इनके शनी है किसी भी प्रकार के व्यवहार में नियाय प्रिय होते है किसी के उपर अगर तकलिफ पड़ रही होती है तो यह ज़्यादा देख नहीं सकते हैं कि कुम्रासी के जातक किसी की तकलिफ अपने उपर भी ले लेते हैं यह उनका एक माईनस पॉइंट भी कह सकते है कि कोई भी किसी भी प्रकार का कहीं पे भी जगडा चल रहा हो तो इनमें ये पहले कुद पड़ेंगे, क्योंकि वो देख नहीं सकते कि किसी के साथ गलत होता हुआ, शनी प्रधान होते हैं ये लोग, गुण धर्म की बात करें तो गुण धर्म इनका स्थीर होता है, तत्व इनका आकाश होता है, इनके लिए दिशा की बात करें तो पश् और तिन नक्षत्र मिले हैं जिस प्रकार से हम सारे वीडियो में बता चुके हैं कि 27 नक्षत्र है और सब के 9 चरण होते हैं उस हिसाब से कुम्रासी को धनिष्टा नक्षत्र के 2 चरण शत्पिसा के 4 चरण और पुर्व बाद प्रद नक्षत्र के 3 चरण मिले हुए हैं कुम्रासी की बात करें तो कुम्रासी के जातक बहुती सौम्य और इनको घूमना फिरना काफी पसंद रहता है खाना खाने की बात करें तो इनको थोड़ा तीखा खाना ज्यादा पसंद होता है एक बैतरीन उपाई है अगर वो लाइफ में करें तो हमेशा लाइफ में आगे बढ़ेंगे अगर कुंडली के अंदर शनी की स्थिती ठीक नहीं है तो रात को जल्दी सोना सुरू कर दीजिए उसके उतना पानी ज़्यादा पीजिए क्योंकि तत्व इनका आकाश है लेकिन शनी जो है वो बहुती थंडा प्लैनेट माना गया है अगर वो पानी ज़्यादा पीते हैं तो इनको बहुती ज़्यादा फाइदा होगा और इनके लिए शनी भगवान की उपासना काफी मात्योपुन हो जाती है कुम्रासी के जातक अगर शनी भगवान की हन्मान जी की पूझा अगर करते हैं तो इनके लिए काफी फाइदा ह हो सकता है तो यह संक्सित में जानका रहती कुम रासी वालों के लिए अगर आप आपकी रासी का विश्लेशन करवाना चाहते हैं तो हमारे देगे नंबर पर पीड कंसल्टिंग सर्विस ले सकते हैं बने रहे हमारे साथ नेश्ट रासी के लिए